रख हौसला वो मंजर भी आएगा, रख हौसला वो मंजर भी आएगा, प्यासे के पास चलकर समंदर भी आएगा। थक कर ना बैठ ए मंजिल के मुसाफिर, मंजिल भी मिलेगी और जीने का मज़ा भी आएगा, जीने का मज़ा भी आएगा। प्यारे दोस्तों, मैं बाबूराम पटेल आप सबका अपने यूट्यूब चैनल Biology Zone में आज एक बार फिर से स्वागत करता हूं। तो दोस्तों हो जाइए तैयार, बिल्कुल फटाफट डेली के अंदाज में आज का भी Practice Set बिल्कुल शुरू होने वाला है। तो चलिए आज का जो Practice Set है मेरे दोस्त, आज शुरू हम करते हैं प्रकाश संश्लेषण पर, ठीक है। प्रकाश संश्लेषण का आज का पहला प्रश्न देखिए क्या कह रहा है। पहला प्रश्न इसको देख लिया जाए। कह रहा है प्रकाश संश्लेषण की अदीप्त क्रिया कहलाती है, dark reaction of photosynthesis is named, ठीक है, कि प्रकाश संश्लेषण की अदीप्त क्रिया क्या कहलाती है, ठीक है। कह रहा है केल्विन चक्र कहलाती है, कैम चक्र की हैच एवं स्लैक चक्र की क्रेब्स चक्र। तो इसका राइट आंसर क्या होगा मेरे दोस्त, फटाक से आप लोग बता दीजिए, बिल्कुल फटाक से बता दीजिए कि इसका राइट आंसर क्या होगा। तो इसका राइट आंसर है मेरे दोस्त, इसका right answer A is the right answer, Calvin cycle, ठीक है। प्रकाश संश्लेषण की अदीप्त क्रिया कहलाती है केल्विन साइकिल, ठीक है। देखिए हम आपको बता दें कि वे क्रियाएं जो प्रकाश पर निर्भर नहीं होती हैं अप्रकाशिक क्रिया कहलाती हैं, और यह क्रिया क्लोरोप्लास्ट के कहाँ होती है, स्ट्रोमा भाग में होती है। कहाँ होती है मेरे दोस्त, स्ट्रोमा भाग में होती है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर पर दो पर हम चलते हैं। क्वेश्चन नंबर दो क्या कह रहा है, देखिए क्वेश्चन नंबर दो कह रहा है प्रकाश संश्लेषण की अप्रकाशीय क्रिया होती है डार्क रिएक्शन, अर्थात dark reaction of photosynthesis take place in. अभी मैंने बात किया कि प्रकाश संश्लेषण की डार्क रिएक्शन कहां होती है, कह रहा है स्ट्रोमा में होती है कि ग्रेना में होती है कि न्यूक्लियस में होती है कि ऑल ऑफ these. तो इसका राइट आंसर क्या होगा, फटाक से बता दीजिए इसका राइट आंसर क्या होगा मेरे दोस्त। तो इसका राइट आंसर है ए, स्ट्रोमा में होती है। देखिए मैं आपको बता दूं, हमेशा आप दो शब्द याद रखिएगा, एक डीएस और एक एलजी, ये शब्द याद रखिएगा। डीएस का मतलब ये देखिए हमारे एक दोस्त है डीएस, ठीक है, दयाशंकर, तो हमने उससे उनसे याद किया, और एलजी तो आप जान ही रहे हैं कि एलजी मोबाइल टीवी सभी चल रहे हैं। तो डी का मतलब डार्क रिएक्शन, एस का मतलब स्ट्रोमा, और L for light reaction, G for grana, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या हो गया मेरे दोस्त, डार्क रिएक्शन कहां होती है, स्ट्रोमा में, तो A is the right answer. चलिए अगला क्वेश्चन नंबर तीन क्या कह रहा है उसकी तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर तीन क्या कह रहा है, देखिए तीन नंबर में कह रहा है प्रकाश एक, ठीक है, प्रकाश एक क्या है, कह रहा है जलवायु कारक है, स्थलाकृतिक कारक है, मृदी कारक है कि जीवी कारक है, ठीक है। Light is a climatic factor, topographic factor, edaphic factor, biotic factor. बता दीजिए इसका राइट आंसर क्या होगा भाई, कौन सा फैक्टर है। तो इसका राइट आंसर देखिए हम आपको बताते हैं इसका राइट आंसर क्या है, A is the right answer, climatic factor, ठीक है, क्लाइमेटिक फैक्टर, क्योंकि वर्षा जल प्रकाश ताप हवा, वर्षा जल प्रकाश ताप हवा सापेक्षिक आर्द्रता आदि जलवायु कारक होते हैं। कौन से कारक हैं, क्लाइमेटिक फैक्टर होते हैं, ठीक है दोस्त। चलिए आज का जो चार नंबर का क्वेश्चन क्या कह रहा है, चौथे नंबर के क्वेश्चन को हम देख लेते हैं। कह रहा है कि हैच एवं स्लैक चक्र चलता है, हैच एवं स्लैक चक्र चलता है, कह रहा है सी थ्री पौधों में, सी फोर पौधों में, कैम पौधों में, उपर्युक्त सभी में। तो चार नंबर का आंसर क्या हो जाएगा मेरे दोस्त, चार नंबर का आंसर क्या हो जाएगा, ठीक है।
कि Hatch and Slack cycle operate in, किस पौधे में हैच और स्लैक साइकिल चलती है। चार नंबर का जो राइट आंसर है मेरे दोस्त, फटाक से बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। इसका राइट आंसर है B is the right answer, C four plant, ठीक है, सी फोर प्लांट में चलता है। चलिए देखिए हम थोड़ा सा जानते हैं कि हैच और स्लैक जो साइकिल है इसे क्या कहते हैं, किसमें, सी फोर प्लांट में। कैसे कि हैच और स्लैक जो नामक वैज्ञानिक थे इन्होंने सी ओ टू स्थिरीकरण का एक नया प्रकार बताया था, ठीक है। सी ओ टू स्थिरीकरण का क्या बताया, एक नया प्रकार बताया था जिसे हैच एवं स्लैक चक्र के नाम से जानते हैं। और जिन पौधों में सी ओ टू का स्थिरीकरण का प्रथम उत्पाद, सी ओ टू के स्थिरीकरण का प्रथम उत्पाद चार कार्बन वाला, चार कार्बन वाला पदार्थ जैसे ऑक्जेलो एसिटिक एसिड, ठीक है, ओ ए ए ऑक्जेलो एसिटिक एसिड होता है, उन्हें सी फोर पौधे कहते हैं, ठीक है। और हैच एवं स्लैक चक्र इन्हीं पौधों में मिलता है। किन पौधों में, सी फोर पौधों में मिलता है। किसमें, सी फोर पौधों में। तो B is the right answer. चलिए क्वेश्चन नंबर पांच की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर पांच क्या कह रहा है उसको भी देख लेते हैं। कह रहा है प्रकाश फास्फेटीकरण में सम्मिलित है। प्रकाश फास्फेटीकरण में क्या सम्मिलित है मेरे दोस्त, कह रहा है photo phosphorylation includes non cyclic, cyclic, pseudocyclic, all of the above. इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, इसका राइट आंसर है मेरे दोस्त, इसका राइट आंसर बिल्कुल फटाक फटाक आप लोग बताइए कमेंट, आज मैं तनिक भी देर नहीं करने वाला हूं। और एक बात देखिए हम आपको बता दें कि आप थोड़ा लोग आप सपोर्ट करेंगे तो इसी तरीके से मैं डेली practice set लेकर के आता रहूंगा और हो सकता है कि मैं मैराथन क्लास कुछ दिनों में शुरू कर दूं जिसमें से एक सौ पच्चीस प्रश्नों को मैं शामिल कर दूं, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या है, all of the above, D is the right answer, ठीक है मेरे दोस्त, D is the right answer, पांच का डी। एक बार फटाक से वीडियो को थोड़ा सा आप लोग शेयर भी कर दीजिए मेरे दोस्त, शेयर कर दीजिए, थोड़ा सपोर्ट करिए, ठीक है, तभी मजा आएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर हम सिक्स की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या कह रहा है उसकी तरफ बढ़ लेते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या कह रहा है, इसको ध्यान दीजिए। कह रहा है प्रकाश फास्फोरिलेशन की खोज की, ठीक है, photo phosphorylation was discovered by, photo phosphorylation was discovered by, Prakash phosphorylation की खोज किसने किया, कह रहा है मेयर ने किया कि ब्लैकमैन ने कि कैल्विन ने कि आर्नन ने, तो इसकी खोज किसने किया था, इसका राइट आंसर क्या है बिल्कुल फटाक से बता दीजिए भाई, ठीक है। इसकी खोज किया था आर्नन ने। किसने खोजा था मेरे दोस्त, आर्नन ने। तो इसका राइट आंसर क्या है, इसका राइट आंसर है डी, ठीक है, D is the right answer. चलिए क्वेश्चन नंबर हम सेवन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन क्या कह रहा है, ठीक है, कह रहा है निम्नलिखित में से कौन क्रैंज एनाटॉमी प्रदर्शित करता है, निम्नलिखित में से कौन क्रैंज एनाटॉमी प्रदर्शित करता है, कह रहा है सरसों प्रदर्शित करता है कि धान की, मक्का की, गेहूं। Which of the following shows Kranz anatomy, बहुत इंपॉर्टेंट है Kranz anatomy, Kranz anatomy, Kranz anatomy, इसको आप ध्यान रखिएगा। कह रहा है मस्टर्ड है कि राइस है कि मेज है कि व्हीट है, तो इसका राइट आंसर क्या है मेरे दोस्त, इसका राइट आंसर है मई। मेज मतलब मक्का, मक्का में क्रेंज एनाटॉमी प्रदर्शित होती है। अब है क्या ये क्रेंज एनाटॉमी क्या है, इसको समझिए। जैसे शुगर केन है, गन्ना, गन्ना को क्या कहते हैं, शुगर केन, ठीक है, गन्ना हो गया, मक्का हो गया, इनमें क्या मिलता है, क्रेंज एनाटॉमी। कैसे, इन पौधों की जो पत्तियां होती हैं क्रेंज एनाटॉमी वाले पौधे, ठीक है, इन पौधों की पत्तियों की जो एनाटॉमी होती है उसको क्रेंज टाइप कहते हैं। किसको? गन्ना को और मक्का को, क्योंकि इनके जो मीजोफिल में, मीजोफिल में पैलिसेड टिश्यू नहीं होता है और पत्तियों के जो वैस्कुलर बंडल पर बंडल सीथ पाई जाती है, ठीक है। पत्तियों के बंडल, वैस्कुलर बंडल पर क्या पाया जाता है? बंडल सीथ पाई जाती है, ठीक है, जिनमें हरिम जो कड़क होते हैं वो बड़े-बड़े होते हैं, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर आठ की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर आठ क्या कह रहा है उसको भी देख लिया जाए। कह रहा है इनमें से कौन सा कथन सत्य है। देखिए आज मैं थोड़ा सा जल्दी जल्दी में आ, प्रयास करता हूं क्योंकि बहुत लंबा लेक्चर हो जाता है, लंबा नहीं ले जाने वाला हूं, ठीक है मेरे दोस्त। आपको कितने कम समय में कितना ज्यादा मैटर मिल जाए ये मेरा प्रयास है, ठीक है। कह रहा है कि इनमें से कौन सा कथन सत्य है, कथन सत्य छांटना है, चार है। कह रहा है पत्ती की क्रेंज एनाटॉमी संरचना सी फोर पौधों में पाई जाती है, पत्ती की क्रेंज एनाटॉमी सी थ्री पौधों में पाई जाती है, पत्ती की Kranz anatomy C three C four पौधों में पाई जाती है, पत्ती की क्रेंज एनाटॉमी संरचना के बारे में कुछ निश्चित नहीं है। तो बता दीजिए which of the statement is true. Kranz anatomy of leaf is seen in C four plant, Kranz anatomy of leaf is seen C three plant, ठीक है। अब देखिए हम आपको बता दें, जब पहले हमारा उत्तर मिल जा रहा है तो क्या मतलब है हमको इधर उधर भागने से, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या है मेरे दोस्त? इसका राइट आंसर है ए। क्रेंज एनाटॉमी किन पौधों में मिलती है, सॉरी क्रेंज एनाटॉमी किन पत्तियों में मिलती है? सी फोर प्लांट के, ठीक है, सी फोर पौधों के पत्तियों में मिलती है। अभी मैंने बताया था कौन सा, गन्ना है और मैज है, मक्का है, ठीक है, अभी मैंने नाम लिया था। चलिए क्वेश्चन नंबर नाइन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन क्या कर रहा है इसको तरफ भी हम देख लेते हैं। कह रहा है किस सिद्धांत द्वारा लवक एवं माइटोकॉन्ड्रिया में एटीपी निर्माण का वर्णन होता है। किस सिद्धांत, सिद्धांत पूछ रहा है, किस सिद्धांत द्वारा लवक और माइटोकॉन्ड्रिया में एटीपी निर्माण का वर्णन होता है। कह रहा है which theory explains ATP synthesis in chloroplast and mitochondria, ठीक है। कह रहा है लिपमान एवं लोहमान के सिद्धांत द्वारा, फिशर के ताला चाबी सिद्धांत द्वारा, कोसलैंड के प्रेरित आसंजन सिद्धांत द्वारा, मिशेल के रसायन परासरण सिद्धांत द्वारा, ठीक है। Lipman and Lohmann theory, Fischer lock and key theory, Koshland induced fit theory की माइकल्स केमी ऑस्मोटिक थियरी। तो इसका राइट आंसर क्या है मेरे दोस्त? इसका राइट आंसर है डी, ठीक है, D is the right answer, Michel chemi osmotic theory, ठीक है। आप लोगों का जो प्यार दुलार है, जो कल आप लोगों ने भाई वास्तव में कल मजा ही आ गया था, ठीक है, कल मजा ही आ गया था इसी कारण से। और आज भी अगर ऐसी संख्या दिखा दी, आज भी अगर डेली दिन प्रतिदिन संख्या बढ़ती रही तो इसी तरीके से मैं इंक्रीज कर दूंगा, बढ़ा दूंगा, क्वेश्चन नंबर आप क्वेश्चन भी बढ़ा दूंगा, ठीक है, मजा आ जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर दस की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर दस क्या कह रहा है? क्वेश्चन नंबर दस पर चलने से पहले मैं आपको बताना चाहूंगा, जो लोग भी लोग अभी तैयारी में जुटे हैं, थोड़ा इधर उधर कर रहे हैं, एकदम जुट जाइए। देखिए मैं आपको बता दूं कि अगर आपको पहलवान बनना है तो पहलवान एक दिन में नहीं बन जा, बना जा सकता है। जो बॉडी अगर जिसको बनानी रहती है पहले से वो खाए पिएगा, खूब दूध खाएगा, हलवा बादाम जितना किशमिश जो मुनक्का छुहारा सब खाता रहेगा, तब जाकर के हट्टा कट्टा बनेगा। इन इंदिरा मैराथन में भाग लेना है आपको तो क्या एक दो दिन में, चार दिन में, एक महीने में आप रेस पूरी कर लेते हैं क्या? नहीं, वो जो मैराथन में भाग लेते हैं वो सालों साल से तैयारी करते रहते हैं। इसी तरीके से आपको इसमें जुटना है। मैं आपके लिए दो शब्द ये कहना चाहूंगा कि हौसले जिनके चट्टान हुआ करते हैं, हौसले जिनके चट्टान हुआ करते हैं, रास्ते उनके ही आसान हुआ करते हैं। ऐ नादान न घबरा इन परेशानियों से, ऐ नादान न घबरा इन परेशानियों से, ये तो पल भर के मेहमान हुआ करते हैं, ये तो पल भर के मेहमान हुआ कर सक करते हैं। मेरे दोस्त चलिए क्वेश्चन नंबर दस क्या कह रहा है इसकी तरफ हम बात करते हैं। कह रहा है पेट्रोपादप सर्वप्रथम पहचाने गए, पेट्रोपादप सर्वप्रथम पहचाने गए, ठीक है, पेट्रोपादप कह रहा है सर्वप्रथम पहचाने गए।
कह रहा है कि लैमार्क द्वारा, कि डार्विन द्वारा, हैच और स्लैक द्वारा, कि एम केल्विन द्वारा, किसके द्वारा पहचाने गया, ठीक है। Petro plant were first recognised by Lamarck, Darwin, Hatch and Slack, M Calvin. तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा मेरे दोस्त, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, फटाक से बता दीजिए इसका राइट आंसर क्या है। इसका राइट आंसर है M Calvin, D is the right answer, ठीक है। तो 10 का इसका जो राइट आंसर है वो क्या है, डी। देखिए जो एम केल्विन थे इन्होंने सर्वप्रथम बताया था कि कुछ पौधे पेट्रोलियम पदार्थों का अच्छा स्रोत होते हैं, कुछ पौधे पेट्रोलियम पदार्थों के क्या होते हैं, अच्छा स्रोत होते हैं। कौन बताया था, एम केल्विन ने बताया था, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर हम 11 की बात करते हैं। आप फटाफट आप लोग देखिए कमेंट करते रहिए भाई, मजा आ जाता है एक बार, ठीक है, मजा आ जाता है। इसी तरीके से थोड़ा सा आप लोगों से मुझे कहना ना पड़े, आप मेरी फीलिंग समझ रहे हैं। अगर आप लोग मेरी फीलिंग समझ रहे हैं तो मैं जिस तरीके से लेक्चर ला रहा हूं एक दोपहर में और एक जो Practice Set चल रही है बिल्कुल इसके मैराथन में आप लोग कन्वर्ट करा दीजिए, ठीक है, बिल्कुल। चलिए कह रहा है 11 नंबर क्वेश्चन कह रहा है एक ग्लूकोज अणु के संश्लेषण के लिए केल्विन बेंसन चक्र में एटीपी अणुओं की आवश्यकता होती है। ATP molecule required for synthesis of a glucose molecule in Calvin Benson cycle are, ठीक है, यानी एक ग्लूकोज अणु के संश्लेषण के लिए कितने, किसके संश्लेषण के लिए, एक ग्लूकोज अणु के संश्लेषण के लिए केल्विन बेंसन चक्र में एटीपी अणुओं की आवश्यकता कितनी होती है, छत्तीस, अड़तीस, बारह, अठारह। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, फटाक से बता दीजिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। इसका राइट आंसर है अट्ठारह, D is the right answer, ठीक है, D is the right answer. देखिए केल्विन बेंसन चक्र या इसी को कहते हैं सी थ्री चक्र, ठीक है। सी थ्री चक्र में एक ग्लूकोज अणु के निर्माण के लिए 18 एटीपी तथा 18 एटीपी हमने कहा है, एटीपी 18 एटीपी और 12 कितनी, 12 एन ए डी पी एच, ठीक है, N A D P H plus H plus प्रयुक्त होता है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर हम 12 की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 12 क्या कर रहा है इसको भी देख लेते हैं। कह रहा है वर्णक तंत्र फर्स्ट में समस्त ऊर्जा संग्रहित होती है। वर्णक तंत्र अर्थात क्या कहेंगे इसको, all energy is stored in pigment first, pigment system first, all energy is stored in pigment system first in, ठीक है। वर्णक तंत्र फर्स्ट में समस्त ऊर्जा संग्रहित होती है। कह रहा है एटीपी में कि कार्बोहाइड्रेट में कि N A D H two में कि पी सेवन, सेवन हंड्रेड में। तो बता दीजिए इसका राइट आंसर क्या होगा मेरे दोस्त। इसका राइट आंसर बिल्कुल मैं आपको बताता हूं पी सेवन हंड्रेड, ठीक है, पी सेवन हंड्रेड। देखिए पी छः सौ अस्सी, पी सात सौ दो होते हैं, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर हम अगले तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 13 की बात करते हैं। 13 नंबर क्या कह रहा है क्वेश्चन, उसको भी देख लेते हैं। देख लीजिए 13 नंबर का क्या कह रहा है क्वेश्चन, कह रहा है कि प्रकाश संश्लेषण की क्रिया सबसे ज्यादा क्रियाशील होती है। प्रकाश संश्लेषण की क्रिया सबसे ज्यादा क्रियाशील होती है। Photosynthesis is most active in, किसमें सबसे ज्यादा प्रकाश संश्लेषण क्रिया सक्रिय होती है, एक्टिव होती है। कह रहा है सूर्य के प्रकाश में, पीले प्रकाश में, लाल प्रकाश में, हरे प्रकाश में। Sunlight, yellow light, red light, green light, बता दीजिए किस लाइट में होती है भाई, फटाक से बता दीजिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ठीक है। तो इसका राइट आंसर है C is the right answer, red light. लाल प्रकाश में प्रकाश संश्लेषण की क्रिया सबसे ज्यादा क्रियाशील होती है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर अगला क्या कह रहा है, अगले क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ लेते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 14 क्या कह रहा है, कह रहा है प्रकाश संश्लेषण में दृश्य प्रकाश की अधिकतम प्रभावी तरंग दैर्ध्य है।
The most effective wavelength of visible light in photosynthesis is, ठीक है, प्रकाश संश्लेषण में दृश्य प्रकार के अधिकतम प्रभावी तरंग है कौन सी है, ठीक है। चलिए इसका राइट आंसर क्या है मेरे दोस्त, इसका राइट आंसर बिल्कुल बता दीजिए, इसका राइट आंसर क्या होगा। तो इसका राइट आंसर चलिए मैं बताता हूं, इसका राइट आंसर है D, D is the right answer, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर हम 15 की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 15 क्या कह रहा है उसको भी देख लेते हैं। और देखिए इसी तरीके से रिवीजन चले जाएंगे, जैसे इस टॉपिक वाइज टॉपिक आप एक बार पढ़ लीजिए, फिर मिक्स करके मैं 125 क्वेश्चन, क्वेश्चन की श्रृंखला लेकर के जल्द ही आ रहा हूं, ठीक है, अगर इसी तरीके से आप लोगों ने सपोर्ट किया तो, ठीक है। चलिए कह रहा है प्रकाश संश्लेषी वर्णक हरित लवक में झिल्ली में उपस्थित होते हैं। प्रकाश संश्लेषी वर्णक हरित लवक में झिल्ली में उपस्थित होते हैं। कह रहा photosynthetic pigment in chloroplast are embedded in membrane of, ठीक है। तो कह रहा थाइलेकॉइड की फोटोग्लोबिन की मैट्रिक्स इनवेलप ऑफ क्लोरोप्लास्ट। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा मेरे दोस्त, इसका राइट आंसर फटाक से बता दीजिए, इसका राइट आंसर क्या होगा, ठीक है। तो इसका राइट आंसर है ए थाइलेकॉइड, ठीक है, थाइलेकॉइड्स। प्रकाश संश्लेषी वर्णक हरित लवक में झिल्ली में उपस्थित होता है किस, थाइलेकॉइड्स, ठीक है। देखिए हम आपको बता दें प्रकाश संश्लेषी जो वर्णक होता है वो हरित लवक क्लोरोप्लास्ट है, इसके क्लोरोप्लास्ट के थाइलेकॉइड में उपस्थित होता है। प्रकाश संश्लेषी जो पिगमेंट होता है वो क्लोरोप्लास्ट के थाइलेकॉइड में होता है। कहां होता है, क्लोरोप्लास्ट के थाइलेकॉइड में होता है। यही कारण है कि प्रकाशिक क्रिया थाइलेकॉइड झिल्ली में होती है। कौन सी प्रकाशिक क्रिया मतलब लाइट रिएक्शन कहां होती है, थाइलेकॉइड झिल्ली में होती है, जबकि जो डार्क रिएक्शन होती है वो स्ट्रोमा में होती है। डार्क रिएक्शन कहां होती है, स्ट्रोमा में। चलिए क्वेश्चन नंबर अगला देखते हैं। क्वेश्चन नंबर अगला क्या कह रहा है उसकी तरफ ही हम बढ़ लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 16 की बात करते हैं। कह रहा है प्रकाश संश्लेषण में दो वर्णक तंत्र सिद्धांत दिया गया। प्रकाश संश्लेषण में दो वर्णक तंत्र सिद्धांत दिया गया। Two pigment system theory of photosynthesis was proposed by, किसके द्वारा प्रतिपादित की गई? कह रहा हिल इमर्सन, हिल इमर्सन की इमर्सन की ब्लैकमैन, हैच एंड स्लैक। तो इसका राइट आंसर क्या होगा मेरे दोस्त, इसका फटाक से आप लोग आंसर बता दीजिए कि इसका नम, इसका जो राइट आंसर है वह क्या होगा। हिल इमर्सन एक जगह दिया, एक जगह दिया इमर्सन, तो इसका राइट आंसर है Emerson, B is the right answer, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर हम 17 की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 17 क्या कह रहा है उसको भी देख लेते हैं। कह रहा है क्लोरोफिल बी का सूत्र है। क्लोरोफिल बी का सूत्र क्या है? क्लोरोफिल बी का सूत्र आपको बता देना है, ठीक है। क्लोरोफिल बी का सूत्र क्या है? कह रहा है सी पचपन एच बहत्तर O five N four M G, ठीक है। अब ये तो क्लोरोफिल ए का होता है, किसका होता है मेरे दोस्त? क्लोरोफिल ए का होता है, ठीक है। सी पचपन एच बहत्तर O five N four M G और सी पचपन एच सत्तर ओ सिक्स और एन फोर एम जी, जी बिल्कुल यही राइट आंसर है, ठीक है। क्लोरोफिल बी का सूत्र क्या है? सी पचपन एच सत्तर O six N four M G, ठीक है। तो B is the right answer. चलिए क्लोरोफिल अब सॉरी अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 18 क्या कह रहा है उसकी तरफ बढ़ते हैं। कह रहा है क्लोरोफिल ए का सूत्र है। लो भैया आ गया, बी के बाद ए आ गया, अभी मैंने बताया था आपको, ठीक है। क्या बताया था? क्लोरोफिल ए का सूत्र क्या बताया अभी? सी पचपन एच बहत्तर O five N four M G, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा भाई? इसका राइट आंसर देखिए क्लोरोफिल बी, क्लोरोफिल बी और क्लोरोफिल ए। जो क्लोरोफिल ए होता है मैंने बताया आपको, तो इसका राइट आंसर क्लोरोफिल ए का सूत्र पूछ रहा है। क्लोरोफिल ए का सूत्र बिल्कुल कमेंट करिए, कमेंट करिए आप लोग, मैं इंतजार कर रहा हूं, ठीक है, आपकी कमेंट का कि 18 नंबर का जो आंसर है वह क्या होगा। तो जी बिल्कुल बिल्कुल यही होना चाहिए, इसी तरीके से होना चाहिए, इसी तरीके से कमेंट फटाफट चलने चाहिए। इसका राइट आंसर है C, C is the right answer, ठीक है। सी पचपन एच बहत्तर O four O five N four M G is the right answer, chlorophyll A हो गया, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर हम 19 की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर 19 क्या कह रहा है इसको भी देख लेते हैं। कह रहा है सदाबहार पौधे वर्ष भर हरे रहते हैं, सदाबहार पौधे वर्ष भर हरे रहते हैं, इसका कारण क्या है? मतलब सदाबहार, आपने गाना सुना होगा ना सदाबहार में, वो ऐसे गाने होते हैं कि आपको ऊब नहीं लगेगी, हमेशा चलते रहेगी। इसी तरीके से आपको सदाबहार की तरह पढ़ाई भी अपनी बना लेनी है, इसी तरीके से आपको हमेशा जुटे रहना है, लगे रहना है, ठीक है। चलिए बता दीजिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा भाई। कह रहा है ठंडा वातावरण, सदाबहार पौधे वर्ष भर हरे क्यों रहते हैं? ठंडा वातावरण के कारण, पत्तियां न गिरने पर, एक अंतराल के बाद कम संख्या में पत्तियां गिरती हैं, वर्ष भर नमी का उपलब्ध होना, ठीक है। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा बता दीजिए, इसका राइट आंसर फटाक से बता दीजिए। देखिए मैं बताता हूं इसका राइट आंसर क्या है, C, C is the right answer, ठीक है। एक अंतराल के बाद कम संख्या में पत्तियां गिरती हैं। देखिए कैसे, हम आपको बताते हैं, जो सदाबहार पौधे होते हैं इनकी सभी पत्तियां एक साथ किसी विशेष मौसम में नहीं गिरती, ठीक है, कि पतझड़ आ जाए, ठीक है, पतझड़ सावन बसंत बहार, ऐसा कुछ गीत भी आपने सुना होगा, लेकिन उसका, उसको आप फॉलो ना करिए, बल्कि ये कुछ संख्या में अंतराल के बाद गिरती रहती है। अब ऐसा भी नहीं है कि पत्तियां कभी गिर भी नहीं करती हैं, एक पत्ती लग गई जिंदगी भर रहेगी ही, ऐसा नहीं, पौधों में ऐसा तो देखा नहीं है, समझ रहे हैं। अतः ये वर्ष भर हरे दिखाई देते रहते हैं। हालांकि ये पौधे जो होते हैं इक्वेटर पर उगते हैं, मतलब भूमध्य पर उगते हैं, जहां वर्ष भर वर्षा होती रहती है तथा नमी भी उपलब्ध होती है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर हम 20 की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर 20 क्या कह रहा है उसको भी देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 20 क्या कह रहा है इसको देखिए। देखिए हम आपको इस क्वेश्चन नंबर 20 को देखने से पहले आपके लिए मैं एक शब्द कहना चाहूँगा कि हमेशा जब भी पढ़िए आप ये मत देखिए कि रात है कि दिन है कि दोपहर है कि क्या है, कैसा मौसम है, लेकिन अपने हौसलों को हमेशा आप रखे रहिए भाई, अपने हौसलों को आप हमेशा बरकरार रखिए, तब जाकर के मजा आएगा, ठीक है। देखिए मैं आपके लिए एक शब्द कहना चाहूंगा कि हौसलों की तरकस में, हौसलों की तरकस में कोशिश का वो तीर जिंदा रखो, हौसलों की तरकस में कोशिश का वो तीर जिंदा रखो, हार जाओ चाहे जिंदगी में सब कुछ, मगर फिर से जीतने की उम्मीद जिंदा रखो, फिर से जीतने की उम्मीद जिंदा रखो। मेरे दोस्त हमेशा इसी उम्मीद के साथ आपको पटे पढ़ते रहना है, पढ़ते रहना है, डटे रहना है कि आपकी एक सीट सुनिश्चित है, आपको एक सीट मिलने वाली है, समझ रहे हैं, उसको कोई काट नहीं सकता, आपका कोई बाल बांका नहीं कर सकता। चलिए क्वेश्चन नंबर 20 क्या कह रहा है इसको देखते हैं। कह रहा है निम्न में से किसमें ऑक्सीजन नहीं मिलती है, निम्न में से किसमें ऑक्सीजन नहीं मिलती है। कह रहा है हरे शैवालों में, नील हरित शैवालों में, स्वपोषी पादपों में, प्रकाश संश्लेषी जीवाणु में, किनमें किसमें ऑक्सीजन नहीं मिलती है, ठीक है। तो बता दीजिए किसमें ऑक्सीजन नहीं मिलती है मेरे दोस्त। Which are the following does not envelop इवॉल्व ऑक्सीजन, ठीक है, green algae, blue green algae, autotrophs plant, photosynthetic bacteria. अब बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? यहाँ आ गया फोटोसिंथेटिक बैक्टीरिया, तो बस यही इसका राइट आंसर है, D is the right answer, ठीक है, फोटोसिंथेटिक बैक्टीरिया में ऑक्सीजन नहीं मिलती है। चलिए क्वेश्चन नंबर 21 की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 21 क्या कह रहा है इसको भी देख लेते हैं। 21 नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है उसकी तरफ बढ़ते हैं। 21 नंबर देखिए, 21 कह रहा है कि क्लोरोफिल एक यौगिक है जिसमें होता है, chlorophyll is a compound which contain, chlorophyll एक यौगिक है जिसमें क्या होता है बता दीजिए जिसमें क्या होता है, ठीक है, क्या होता है भाई? कह रहा है आयरन होता है कि कॉपर होता है, मैग्नीशियम, नाइट्रोजन होता है, कोबाल्ट और सल्फर होता है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर बताइए, फटाक से बताइए भाई, फटाक से। कई लोग तो बिल्कुल रेगुलर रहते हैं, उनके अच्छे खासे कमेंट भी चलते हैं, मैं देखता रहता हूं, ठीक है। आप वायरस लोगों को छोड़ दीजिए, कुछ लोगों का काम ही होता है जीवन में दूसरों को केवल निराश करना, दूसरों को हतोत्साहित करना। वो जिंदगी में तो कुछ कर नहीं सकते तो दूसरों को भी हमेशा वो चाहे हीरा ही हो, हीरा में भी कमियां निकाल देंगे। तो ऐसे लोगों का आपको साथ छोड़ देना है, बिल्कुल छोड़ देना है, समझ रहे हैं आप। अपना देखिए, दूसरों से मतलब ना रखिए, उस दिन आपको सफलता आपकी कदम चूमेगी मेरे दोस्त, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्लोरोफिल एक यौगिक है जिसमें क्या होता है, मैग्नीशियम एंड नाइट्रोजन, ठीक है, क्या होता है, मैग्नीशियम एंड नाइट्रोजन होता है। तो C is the right answer मेरे दोस्त, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 22 की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 22 क्या कह रहा है, कह रहा है which of the following element is found in the chlorophyll molecule, ठीक है, which of the following element, ठीक है, which of the following element is found in the chlorophyll molecule, निम्नलिखित में से कौन सा पर्णहरिम अणु में पाया जाता है, निम्नलिखित में से कौन सा पर्णहरिम अणु में पाया जाता है, कौन पाया जाता है भैया क्लोरोफिल मॉलिक्यूल में कौन पाया जाता है, करा F E K M G M N. तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, इसका राइट आंसर मेरे दोस्त एम जी जी, बिल्कुल यही करेक्ट ऑप्शन है, C is the right answer, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर अगला क्या कह रहा है, देखिए 23 नंबर का क्वेश्चन कह रहा है क्लोरोफिल को जलाने पर कौन सा तत्व प्राप्त होता है, क्लोरोफिल को जलाने पर कौन सा तत्व प्राप्त होता है, ऐसा कह रहा कह रहा है कि कैल्शियम, सोडियम, मैग्नीशियम, मैग्नीज, ठीक है। तो कौन सा तत्व प्राप्त होता है क्लोरोफिल को जलाने पर, ठीक है। कह रहा है when chlorophyll is burnt which element is obtained, calcium, sodium, magnesium और मैग्नीज, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा बता दीजिए भैया, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो इसका राइट आंसर है बिल्कुल जी मैग्नीशियम। कौन सा तत्व प्राप्त होता है, magnesium, C is the right answer, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 24 की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 24 क्या कह रहा है उसको भी देख लेते हैं। कह रहा प्रकाश संश्लेषण का पहला कदम है, प्रकाश संश्लेषण का पहला कदम है, कह रहा है N A D P H two बनना, कि ए टी पी बनना, कि प्रकाश के एक फोटॉन द्वारा क्लोरोफिल के एक इलेक्ट्रॉन का उत्तेजन, कि जल का प्रकाश अपघटन। The first step in photosynthesis is the, पहला स्टेप क्या होता है प्रकाश संश्लेषण का, कह रहा है formation of N A D P H two नहीं, कह रहा है फॉर्मेशन ऑफ ए टी पी नहीं, excitation of an electron of chlorophyll by a photon of light, जी हाँ बिल्कुल C is the right answer, C is the right answer, ठीक है, 24 नंबर का C is the right answer. चलिए देख लेते हैं थोड़ा इसके बारे में। प्रकाश संश्लेषण की सर्वप्रथम क्रिया प्रकाश के फोटॉन द्वारा क्लोरोफिल अणु का ही उत्तेजन होता है। जैसे प्रकाश पड़ेगा क्लोरोफिल में का अणु क्या होता है, उत्तेजित हो जाता है, जिससे इलेक्ट्रॉन उत्तेजित होकर बाहर निकल जाता है और चक्रीय या अचक्रीय मतलब साइक्लिक अथवा नॉन साइक्लिक रूप में इलेक्ट्रॉन परिवहन अणुओं द्वारा प्रवाहित होता है। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर 25 की बात करते हैं। 25 नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, कह रहा है कि प्रकाश संश्लेषण में प्रकाश का कार्य है। प्रकाश संश्लेषण में प्रकाश का कार्य क्या है? कह रहा है क्लोरोप्लास्ट का सक्रियण, पराक्सीसोम का सक्रियण, फेरिडॉक्सिन का सक्रियण, जल का अपघटन। तो प्रकाश का काम क्या होता है? प्रकाश संश्लेषण में प्रकाश का मुख्य काम क्या होता है, रोल क्या होता है? The role of light in photosynthesis is activate chloroplast, activate peroxisome, activate ferredoxin और फोटोलाइज वाटर। तो इसका राइट आंसर क्या होगा मेरे दोस्त? इसका राइट आंसर चलिए बता दीजिए, बिल्कुल फटाक से बता दीजिए कि इसका राइट आंसर क्या होगा। इसका राइट आंसर है ए, एक्टिवेट क्लोरोप्लास्ट। क्या करता है? क्लोरोप्लास्ट को एक्टिवेट करता है। ठीक है, क्लोरोप्लास्ट को एक्टिवेट करता है। चलिए क्वेश्चन नंबर 26 की बात करते हैं। क्या कह रहा है? कह रहा है प्रकाश संश्लेषण की प्रकाशिक क्रिया होती है। प्रकाश संश्लेषण की प्रकाशिक क्रिया होती है। The light reaction of photosynthesis occur in, प्रकाश संश्लेषण की प्रकाशिक क्रिया किसमें पाई जाती है? कह रहा है स्ट्रोमा में, माइटोकॉन्ड्रिया में, ग्रेना में, कोई नहीं। अभी मैंने बताया था, आप हमेशा याद रखिएगा डीएस और एलजी, डीएस और एलजी। ठीक है, डार्क रिएक्शन जो होती है कहाँ होती है? स्ट्रोमा में, और लाइट रिएक्शन कहाँ होती है? ग्रेना में। तो यहाँ पर ग्रेना आसम है जी, बिल्कुल C is the right answer. ठीक है, ग्रेनम में 26 का C is the right answer. चलिए 27 नंबर का क्वेश्चन क्या कर रहा है, इसको भी देख लेते हैं। कह रहा है प्रकाश संश्लेषण के दौरान, प्रकाश संश्लेषण के दौरान क्या होता है? During the course of photosynthesis ATP का निर्माण होता है, एटीपी का निर्माण नहीं होता है, उत्सर्जित ऑक्सीजन कार्बन डाइऑक्साइड से प्राप्त होती है, जल माध्यम के रूप में आवश्यक होता है, लेकिन यह प्रकाश संश्लेषण क्रिया में भाग नहीं लेता है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा भाई, बता दीजिए, फटाक से बता दीजिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। चलिए जी बिल्कुल इसी तरीके से होने चाहिए, और थोड़ा संख्या और लाइए भैया, और संख्या ले आइए तब मजा आया। लोग थोड़ा सा वीडियो को अपने अपने ग्रुप में शेयर कर दीजिए, जो आपके ग्रुप हैं वहां पर भी शेयर कर दीजिए, थोड़ा सा और मजा आएगा। देखिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ATP is formed, A is the right answer. 27 number का A is the right answer. ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर 28 क्या कह रहा है उसको भी देख लेते हैं। कह रहा है अचक्रीय प्रकाश में अभिक्रिया, अचक्रीय प्रकाश, ठीक है, नॉन साइक्लिक, कह रहा फोटोफास्फोरिलेशन, ठीक है, में इलेक्ट्रॉन ग्राही होता है। अचक्रीय प्रकाश में अभिक्रिया में इलेक्ट्रॉन ग्राही होता है, कौन होता है? The electron acceptor in non cyclic photophosphorylation is, कह रहा है एटीपी होता है कि एनएडीपी एच प्लस होता है, एनएडीपी प्लस होता है कि एफएडी होता है कि एच टू ओ होता है, क्या होता है? इलेक्ट्रॉन ग्राही। ठीक है, इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर कौन होता है नॉन साइक्लिक फोटोफास्फोरिलेशन में? तो इसका राइट आंसर बता दीजिए, इसका राइट आंसर क्या होगा? जी बिल्कुल, इसका राइट आंसर क्या होगा? B is the right answer, NADP plus में। ठीक है, एनएडीपी प्लस, क्योंकि अचक्रीय जो प्रकाश में अभिक्रिया अर्थात अचक्रीय प्रकाश फास्फोरिलेशन में, अर्थात कह दीजिए कि नॉन साइक्लिक फोटोफास्फोरिलेशन में एनएडीपी प्लस अंतिम इलेक्ट्रॉन ग्राही होता है, जबकि चक्रीय जो साइक्लिक फोटोफास्फोरिलेशन होता है उसमें P seven hundred, P seven hundred अंतिम इलेक्ट्रॉन ग्राही होता है। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर 19 की तरफ, सॉरी क्वेश्चन नंबर 29 की तरफ बढ़ते हैं। क्या कह रहा है? कह रहा है पीएस सेकंड में सूर्य का प्रकाश किस कार्य को करता है? पीएस सेकंड में Photo system first, photo system second, दो सिस्टम होते हैं, ठीक है। कह रहा है फोटो सिस्टम सेकंड में सूर्य का प्रकाश किस कार्य को करता है? Sun energy brings which of the following function at P S second. कह रहा है जल अणुओं का प्रकाशीय अपघटन करता है, सी ओ टू का अपचयन करता है कि ओ टू का अपचयन करता है कि क्लोरोफिल के अणुओं का उत्तेजन करता है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा मेरे दोस्त? इसका राइट आंसर चलिए फटाफट बताइए, फटाफट इसके कमेंट होने चाहिए। तो इसका राइट आंसर है A, A is the right answer. Photolysis of H two O. जब एच टू ओ पर प्रकाश पड़ता है तो ये किसमें टूटता है? एच प्लस और ओ एच माइनस में टूट जाता है। एच प्लस और ओ एच माइनस में यह टूट जाता है, ठीक है। तो इसका फोटोलाइसिस करता है किसका? एच टू ओ का। और जब एच टू ओ टूटता है तभी तो ऑक्सीजन भी मुक्त होती है। क्या मुक्त होती है? ऑक्सीजन, ठीक है। देखिए पी एस सेकेंड का जो रिएक्शन सेंटर होता है वो पी पी छः सौ अस्सी होता है। कितना होता है? पी छः सौ अस्सी होता है रिएक्शन सेंटर किसका? फोटो सिस्टम सेकेंड का, ठीक है। और जो कि पी छः सौ अस्सी होता है क्लोरोफिल अणु होता है, ठीक है, जहां जल का प्रकाश अपघटन होता है तथा इससे ही क्या मुक्त होती है? ओ टू मुक्त होती है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर तीस क्या कह रहा है उसको भी देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर तीस को, ठीक है। अब देखिए क्वेश्चन नंबर तीस पर चलने के पहले मैं आपसे एक बात कहना चाहूँगा दोस्त कि हमेशा अपने हौसलों को भाई कम न होने दीजिए, अपने हौसलों को आप कम न होने दीजिए, हमेशा बरकरार रखिए, क्योंकि हमने आपको बताया और बताया था भी अपने पीछे जो हमारे लेक्चर हो चुके हैं कि हमेशा हौसला जीतता है मेरे दोस्त, हथियार नहीं। हमेशा क्या जीतेगा? हमेशा हौसला आपका जीतता है, हथियार नहीं जीतता, ठीक है। क्यों इसी के साथ मैं आपको दो शब्द कहना चाहूँगा दोस्त कि रख हौसला वो मंजर भी आएगा, प्यासे के पास चलकर समंदर भी आएगा, थक कर ना बैठा है मंजिल के मुसाफिर, मंजिल भी मिलेगी, मिलने का मजा भी आएगा। ये बात तो मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया, लेकिन आपको जीत कर लेनी है, आपको एक सीट पक्की करनी है मेरे दोस्त। उसके लिए मैं आपको एक शब्द ये कहना चाहूँगा कि जीत की खातिर बस जुनून चाहिए, जीत की खातिर बस जुनून चाहिए, जिसमें उबाल हो ऐसा खून चाहिए। लड़ाई झगड़ा करने के लिए नहीं मेरे दोस्त, आपको एग्जाम फाइट करने के लिए। जीत की खातिर बस जुनून चाहिए, जिसमें उबाल हो ऐसा खून चाहिए। यह आसमान भी आएगा जमी पर, बस इरादों में जीत की गूंज चाहिए, बस इरादों में जीत की गूंज चाहिए मेरे दोस्त, ठीक है। चलिए इसका राइट आंसर अब देखते हैं। क्वेश्चन नंबर तीस क्या कह रहा है? कह रहा है प्रकाश संश्लेषण में जल के अपघटन में मदद करता है, प्रकाश संश्लेषण में जल के अपघटन में मदद करता है। कह रहा है P S second, P S first, ferredoxin, cytochrome F, ठीक है। तो photo photolysis of water during photosynthesis occur with the help of, किसकी सहायता से होता है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर अभी मैंने बताया पीएस सेकंड है, ठीक है। क्या है? PS second is the right answer, ठीक है। पीएस सेकंड प्रकाश संश्लेषण में जल के अपघटन में मदद कौन करता है? पीएस सेकंड करता है। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी वन की तरफ बढ़ते हैं। थर्टी वन क्या कह रहा है? कह रहा है प्रकाश संश्लेषण क्रिया से बने ग्लूकोज में ऑक्सीजन का स्रोत है। प्रकाश संश्लेषण क्रिया में बने ग्लूकोज में ऑक्सीजन का स्रोत क्या है, ठीक है। ग्लूकोज में बने ऑक्सीजन का स्रोत क्या कह रहा है? कह रहा है जल है कि कार्बन डाइऑक्साइड है कि जल एवं कार्बन डाइऑक्साइड दोनों उपर्युक्त में से कोई नहीं, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा बता दीजिए, बिल्कुल फटाक से बता दीजिए कि इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा।
वाटर, वाटर है कि सी ओ टू है, ठीक है, बोथ है, water and CO two none of the above. इसका राइट जो आंसर है मेरे दोस्त, इसका राइट आंसर है B, carbon dioxide is the right answer, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर हम 32 की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 32 क्या कह रहा है, कह रहा है वे प्लास्टिड जो वसा को संश्लेषित एवं संरक्षित करते हैं क्या कहलाते हैं। वे प्लास्टिड जो वसा को संश्लेषित एवं संरक्षित करते हैं क्या कहलाते हैं। Plastids that synthesize at store fat at, ठीक है, कह रहा है इयोप्लास्ट, इटियोप्लास्ट, ठीक है, और इलायोप्लास्ट, और कह रहा है जीरोन्टोप्लास्ट, ठीक है, जीरोन्टोप्लास्ट। ऐसे ऐसे टर्म आ जाते हैं कभी कभी जिभिये लड़खड़ा जाती है, समझ रहे हैं। तो इसका राइट आंसर क्या है, वे प्लास्टिक जो वसा को संश्लेषित एवं संरक्षित करते हैं वे क्या कहलाते हैं, वे कहलाते हैं इलायोप्लास्ट। क्या कहलाते हैं, elaioplast. C is the right answer, ठीक है। चलिए अब थोड़ा सा देख लेते हैं कि इलायोप्लास्ट क्या है। इलायोप्लास्ट को ओलियोप्लास्ट भी कहते हैं और ये वसा का संग्रह करता है। कौन, इलायोप्लास्ट। और जो एमाइलोप्लास्ट होता है, एक होता है एमाइलोप्लास्ट, ठीक है, एमाइलोप्लास्ट का काम क्या होता है, वो स्टार्च का संग्रह करता है, एमाइलोप्लास्ट स्टार्च का संग्रह करता है। और जो एल्यूरोप्लास्ट होता है वो प्रोटीन का संग्रह करता है, ठीक है। चलिए अगला जो है, अगला क्वेश्चन क्या कर रहा है उसकी तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर हम 33 पर कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी थ्री चक्र में पाया जाता है, निम्नलिखित में से कौन सी थ्री चक्र में पाया जाता है, ऐसा कह रहा है, ठीक है। कह रहा है reductive carboxylation, oxidative carboxylation, photophosphorylation, oxidative phosphorylation. तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा मेरे दोस्त, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ठीक है। Which of the following occur in C three cycle, reductive carboxylase, oxidative carboxylase, photophosphorylation, oxidative phosphorylation. तो चलिए बता दीजिए इसका राइट आंसर क्या होगा। इसका राइट आंसर है मेरे दोस्त A is the right answer, reductive carboxylation, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 34 की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 34 क्या कह रहा है, कह रहा है सी फोर पौधों में प्रकाश संश्लेषण के डार्क रिएक्शन का प्रथम स्थायी उत्पाद है। सी फोर पौधों में प्रकाश संश्लेषण के डार्क रिएक्शन का प्रथम स्थायी उत्पाद क्या है, ऐसा कह रहा है। तो क्या है भाई इसका स्थायी उत्पाद, ठीक है। The first stable product of dark reaction of photosynthesis of C four plant is pyruvic acid, O A A, oxaloacetic acid, three phosphoglyceric acid की फास्फोइनॉल पायरुविक एसिड है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा मेरे दोस्त, इसका राइट आंसर है B, O A A, oxaloacetic acid, oxaloacetic acid है। क्योंकि हम आपको बता दें जो हैच एवं स्लैक सी फोर पौधों में चलता है, हैच स्लैक चक्र जो है सी फोर पौधों में चलता है, ठीक है। इन पौधों की जो मीजोफिल सेल्स होती हैं उनमें उपस्थित फास्फोइनॉल पायरुविक एसिड अर्थात पीईपी, फास्फोइनॉल पायरुविक एसिड द्वारा वायुमंडल से ली गई कार्बन डाइऑक्साइड ग्रहण की जाती है, जिसके फलस्वरूप चार कार्बन वाला प्रथम स्थायी जो उत्पाद होता है ओ ए ए ऑक्जेलो एसिटिक बनता है। इसी कारण इन्हें सी फोर पौधा कहा जाता है। सी फोर पौधे अच्छे प्रकाश संश्लेषक भी होते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 35 की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर 35 क्या कह रहा है, कह रहा है सी फोर चक्र में सी ओ टू ग्राही कौन है। सी फोर चक्र में सी ओ टू ग्राही कौन है, tgt biology 2011। C O two acceptor in C four cycle क्या है भाई, ठीक है, सी ओ टू एक्सेप्टर क्या है, इसका राइट आंसर चलिए बताते हैं, टाइम नहीं वेस्ट करते हुए। इसका राइट आंसर है पीईपी, फास्फोइनॉल पायरुविक एसिड, ठीक है, पीईपी सी फोर चक्र में सी ओ टू ग्राही पीएपी है, फास्फोइनॉल पायरुविक एसिड है, ठीक है।
चलिए अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। देखिए 36 नंबर कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में लिमिटिंग फैक्टर नहीं है। निम्नलिखित में से कौन प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में लिमिटिंग फैक्टर नहीं है। कह रहा ऑक्सीजन नहीं है, कि क्लोरोफिल नहीं है, कि कार्बन डाइऑक्साइड नहीं है, कि प्रकाश नहीं है। Which amongst the following is not a limiting factor in photosynthesis. बता दीजिए लिमिटिंग फैक्टर कौन नहीं है इसमें से भाई, फटाक से बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। ठीक है, तो इसका राइट आंसर है ऑक्सीजन। ठीक है, A is the right answer. ठीक है, A is the right answer, oxygen limiting factor नहीं है। ठीक है, चलिए अगला जो है, अगला क्वेश्चन क्या कर रहा है उसको भी देख लेते हैं। कह रहा है कि निम्न घटनाओं पर विचार कीजिए। घटना कौन सी हुई भैया, कोनो एक्सीडेंट तो नहीं हुआ, ठीक है, किसी से प्यार मोहब्बत तो हुआ नहीं, तो क्या हुआ। कह रहा है निम्न घटनाओं पर विचार करिए करिए। कह रहा है पर्णहरित का उत्तेजन, प्रकाश अवशोषण, इलेक्ट्रॉन का स्थानांतरण, एटीपी का संश्लेषण। इसका मतलब है कि प्रकाश संश्लेषण कुल मिला के है। सबसे पहले प्रक्रिया क्या होती है प्रकाश संश्लेषण में, उसके बाद क्या होता है, उसके बाद क्या होता है, उसके बाद क्या होता है, मतलब photosynthesis का स्टेप आपको बताना है, समझ रहे हैं, करेक्ट सीक्वेंस बताना है प्रकाश संश्लेषण का। तो देखिए प्रकाश संश्लेषण का करेक्ट सीक्वेंस कह रहा है क्या होगा, कह रहा है देखिए सबसे पहले क्या होता है भाई, सबसे पहले प्रकाश अवशोषित होती है। प्रकाश क्या होती है, अवशोषित होती है। प्रकाश संश्लेषण में प्रकाश मिलेगा तभी तो होगा। उसके बाद जब अवशोषित होगा तो क्लोरोफिल उत्तेजित होगा। तो देखिए प्रकाश अवशोषण कहाँ है, बी है, प्रकाश अवशोषण है। फिर पर्णहरिम का उत्तेजन है, ठीक है, ए, बी के बाद ए आएगा, बी के बाद ए कहाँ है, देखिए बी में भी है और सी में भी है, बी के बाद ए। अभी देखिए इसमें कौन आंसर है। फिर उसके बाद क्या होता है कि इलेक्ट्रॉन का स्थानांतरण होता है, फिर एटीपी का संश्लेषण होता है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, अब बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ठीक है। इसका राइट आंसर अब देखिए, फिर इलेक्ट्रॉन का स्थानांतरण मतलब सी, तो C is the right answer, B A C D, ठीक है, B A C D is the right answer. चलिए क्वेश्चन नंबर 38 की तरफ बढ़ते हैं। क्या कह रहा है, कह रहा है कौन सा आइसोटोप प्रकाश संश्लेषण के अनुसंधान में सहायक सिद्ध है, कौन सा आइसोटोप प्रकाश संश्लेषण के अनुसंधान में सहायक सिद्ध है। कह रहा है ओ एटीन और ओ फोर्टीन, सी इलेवन और P thirty two, C fourteen और ओ एटीन, पी थर्टी टू और ओ ए ओ एटीन, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा मेरे दोस्त, इसका राइट आंसर है C is the right answer, ठीक है। कार्बन 14 और ऑक्सीजन 18, कार्बन 14 और ऑक्सीजन 18 इज द राइट आंसर. चलिए क्वेश्चन नंबर अगला है, क्या कह रहा है भाई, कह रहा है कि हिल अभिक्रिया किसका भाग है, हिल अभिक्रिया किसका भाग है। कह रहा पीएस फर्स्ट का है कि पीएस सेकंड का है, पीएस थर्ड का कि डार्क अभिक्रिया का। हिल रिएक्शन किसका भाग है बताइए, किसका भाग है। तो ये जो हिल अभिक्रिया है ये किसका भाग है, पीएस सेकंड का। किसका भाग है, पीएस सेकंड का है, फोटो सिस्टम सेकंड का भाग है हिल रिएक्शन। चलिए क्वेश्चन नंबर अगला क्या कर रहा है, क्वेश्चन नंबर 40 की बात करते हैं। देखिए 40 नंबर बताने से पहले मैं आपको दो शब्द कहना चाहूँगा आप सबके प्यार स्नेह के लिए, जो इस तरी, इतना इस तरीके से प्यार स्नेह मिलता है तो थोड़ा सा मुझे भी संतुष्टि मिलती है, ठीक है। और ऐसा ही अगर आप लोगों का प्यार स्नेह मिलता रहा, थोड़ा सा और अगर इंक्रीमेंट होता रहा तो दोस्त मैं आपके साथ हमेशा जुटा रहूँगा। देखिए आप लोगों के साथ से मुझे बहुत खुशी मिलती है, तो इसके लिए मैं दो शब्द कहना चाहूँगा कि आपका साथ है तो मुझे क्या कमी है, आपका साथ है तो मुझे क्या कमी है, आपकी मुस्कान से मिलती मुझे खुशी है, आपकी मुस्कान से मिलती मुझे खुशी है। मुस्कुराते रहना दोस्त इसी तरह हमेशा, आपकी मुस्कुराहट में ही मेरी जान बसी है, आपकी मुस्कुराहट में ही मेरी जान बसी है। चलिए 40 नंबर का क्वेश्चन क्या कह रहा है, इसको भी देख लेते हैं, ठीक है। कह रहा है कि निम्न में से कौन सा तत्व रबिस्को का कोफैक्टर है, which of the following element is cofactor for rubisco, ठीक है। कह रहा है जिंक है कि कॉपर है कि मैग्नीशियम है कि मोलिब्डेनम है। तो इसका राइट आंसर क्या है मेरे दोस्त, इसका राइट आंसर है magnesium. Magnesium is the right answer, क्योंकि मैग्नीशियम रबिस्को का कोफैक्टर है। मैग्नीशियम ऐसे लगभग सभी एंजाइमों में कोफैक्टर के रूप में मौजूद रहता है, सभी ऐसे एंजाइमों में कोफैक्टर के रूप में मौजूद रहता है जो फास्फोरिलेशन प्रक्रिया को सक्रिय करते हैं। किसको? फास्फोरिलेशन प्रक्रिया को सक्रिय करते हैं। तथा यह कार्बोक्सिलेज डिहाइड्रोजिनेज में भी उपस्थित रहता है मैग्नीशियम, अतः मैग्नीशियम क्लोरोफिल का एक महत्वपूर्ण घटक है। तो दोस्त चलिए आज के हमारे इस लेक्चर में बस यहीं तक रखते हैं और उम्मीद करता हूं कि आप लोग इसी तरीके से और अपना प्यार दुलार देते रहेंगे। मैं आप लोगों के साथ इसी तरीके से जुड़ा रहूंगा। चलिए आज के हमारे इस लेक्चर में बस यहीं तक, फिर मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर के साथ। Okay, thank you.